जय हिंद। स्वागत है आप सभी का EDUPRAETER के इस यूट्यूब चैनल पे। पिछले क्लास में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट वॉइसरॉयज़ के बारे में पढ़ रहे थे। आज की जो क्लास होगी वहीं से आगे की होगी, यानी पिछले क्लास में हम लोग लॉर्ड रिपन तक पढ़ चुके थे। आज के क्लास में हम लोग लॉर्ड रिपन से आगे की चीज़ों को पढ़ेंगे। तो लॉर्ड रिपन के बाद जो नेक्स्ट वॉइसरॉय इंडिया में बन के आते हैं उनका नाम रहता है LORD DUFFERIN. LORD DUFFERIN 1884 से लेके 1888 तक इंडिया में वॉइसरॉय बन के बैठते हैं। और लॉर्ड डफरिन के टाइम में सिर्फ एक ही इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, वो होती है कि Indian National Congress, Indian National Congress India में बनती है। ठीक है, लॉर्ड डफरिन के टाइम में इंडिया में सिर्फ एक ही इम्पॉर्टेंट चीज़ हो रही है, वो क्या है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, आईएनसी का फॉर्मेशन होता है। कब होता है? 1885 में। ठीक है, अगर कभी भी कोई पूछे आईएनसी का फॉर्मेशन किसने किया था, तो ए ओ ह्यूम नाम के एक आदमी थे। ए ओ ह्यूम नाम के एक ब्रिटिश सिविल सर्वेंट ऑफिसर थे, यानी एक ब्रिटिश आईएएस ऑफिसर थे जिनका नाम था ए ओ ह्यूम, और उन्होंने ही इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाया था। अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाए कि इंडियन नेशनल कांग्रेस किसके टाइम पे बनी थी, तो आंसर होगा लॉर्ड डफरिन। जिस टाइम पे इंडियन नेशनल कांग्रेस इंडिया में बनी थी उस टाइम के जो वॉइसरॉय थे उनका नाम था लॉर्ड डफरिन, और लॉर्ड डफरिन इंडिया में 1884 से लेके 1888 तक वॉइसरॉय बन के थे। लॉर्ड डफरिन के टाइम में एक यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हुई थी। लॉर्ड डफरिन के टाइम पे और कोई भी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं हुई थी जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखने की ज़रूरत है। लॉर्ड डफरिन के बाद जो नेक्स्ट वॉइसरॉय आते हैं उनका नाम है लॉर्ड LANSDOWNE. 1888 से लेके 1894 तक ये वॉइसरॉय बन के बैठे थे। इनके टाइम पे तीन इंपॉर्टेंट चीज़ हुई थी। फैक्ट्री एक्ट आया था 1891 में, इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 हुआ था, और दुरंदो कमीशन 1893 में आया था। अब अगर बात करें फैक्ट्री एक्ट की, तो ये हम आप लोगों को बता चुके हैं। फैक्ट्री एक्ट पहले ही आ चुका था, उसके बारे में सारी चीज़ें हम बता चुके थे। तो ये सेकंड फैक्ट्री एक्ट था। ठीक है, सेकंड फैक्ट्री एक्ट किसके टाइम पे आया था? तो इन भाई साहब के टाइम पे आया था। ठीक है, इंडियन काउंसिल एक्ट भी हम लोग पढ़ चुके हैं पिछले क्लास में। अब हम लोग आज समझते हैं कि ये दुरंद कमीशन क्या है। देखिए, हम सभी लोगों को मालूम है कि इंडिया और अफगानिस्तान का बॉर्डर सेम है। ठीक है, इंडिया और अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है वो सेम है। तो इंडिया और अफगानिस्तान का जो बॉर्डर डिवाइड किया गया, जो लाइन इंडिया और अफगानिस्तान के बॉर्डर को डिवाइड करती है, यानी ये कहा जा सकता है इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में लाइन खींचने का काम किसने किया था? डूरंड कमीशन ने किया था। यही वो कमीशन है जिसने इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में लाइन डिवाइड की, या जिसने इंडिया और अफगानिस्तान का बॉर्डर डिवाइड किया। ये किसके टाइम पे हुआ था? तो इन भाई साहब के टाइम पे हुआ था। इसके अलावा और हम लोगों को कुछ भी नहीं याद रखना है। फैक्ट्री एक्ट क्या था ये हम लोग पढ़ चुके थे पहले ही, इंडियन काउंसिल एक्ट भी हम लोग पढ़ चुके हैं और डूरंड कमीशन के बारे में भी हम लोग पढ़ चुके हैं। इससे ज़्यादा इनके बारे में कुछ भी नहीं पढ़ना है। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट वॉइसरॉय आ रहे हैं इंडिया में, उनका नाम है लॉर्ड एल्गिन सेकंड। ठीक है, अब ध्यान से सुनिएगा, इनका जो टाइम पीरियड है वो है 1894 से लेके 1899 तक का। 1894 से लेके 1899 का जो टाइम पीरियड है, इस टाइम में जो आदमी इंडिया में वॉइसरॉय बन के बैठा है वो है ये इंसान जिनका नाम है लॉर्ड एल्गिन सेकंड। इनके टाइम में दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई थी। वो क्या-क्या चीज़ें थी, चलिए उसको हम लोग समझते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हुई थी, एक ब्रिटिश ऑफिसर का मर्डर हुआ था। ठीक है, एक ब्रिटिश ऑफिसर का मर्डर हुआ था और उस ऑफिसर का नाम था डब्ल्यू सी रैंड। ठीक है, एक ब्रिटिश ऑफिसर थे जिनका नाम था डब्ल्यू सी रैंड, उनका मर्डर हुआ था। और उनको मारा किसने था? तो डब्ल्यू सी रैंड को मारने वाले दो लोग थे, दो भाई थे, और उन दोनों भाई का नाम था रामकृष्ण और दामोदर। ठीक है, रामकृष्ण और दामोदर। अगर इनका पूरा नाम देखा जाए तो दामोदर हरि नाम था। ठीक है, पूरा नाम दामोदर हरि, एक भाई का नाम दामोदर हरि था, दूसरे भाई का नाम था बालकृष्ण हरि, बाल कृष्ण हरि, यहाँ रामकृष्ण नहीं बालकृष्ण होगा, बालकृष्ण हरि और दामोदर हरि। दामोदर हरि और बालकृष्ण हरि ये दो भाई थे। इन दोनों भाई को एक साथ बोला गया था चापेकर ब्रदर। ठीक है, इनका पूरा नाम था दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण हरि चापेकर। इन दोनों भाई को एक साथ बोला गया चापेकर ब्रदर्स। तो ये जो चापेकर ब्रदर्स थे, ये दोनों मिलके डब्ल्यू सी रैंड, एक ब्रिटिश ऑफिसर रहता है, इसको मार देते हैं, इनका मर्डर कर देते हैं। और इंडिया में 1857 के बाद, 1857 में इंडिया में रिवोल्ट हुई थी। हम सभी लोगों को मालूम है कि 1857 में इंडिया में रिवोल्ट हुई थी और इस रिवोल्ट के बाद 1857 के बाद इंडिया में पहली बार ऐसा देखा जा रहा है कि ब्रिटिश, ब्रिटिश ऑफिसर्स के ऊपर फिर से अटैक हुआ है और वो किसने किया था? चापेकर ब्रदर्स ने किया था, ठीक है। और इसके साथ-साथ इसको पहला पॉलिटिकल मर्डर भी बोला गया था। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया कि इंडिया का फर्स्ट पॉलिटिकल मर्डर जो हुआ था वो किसके टाइम पे हुआ था, तो लॉर्ड एल्गिन सेकंड के टाइम पे हुआ था। किसने किया था? चापेकर ब्रदर्स ने किया था। किसका किया था? डब्ल्यू सी रैंड का किया था। चापेकर ब्रदर्स कौन-कौन थे? तो दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण हरि चापेकर, ये दोनों भाई थे। अब क्वेश्चन उठता है कि ऐसा क्या हो गया कि चापेकर ब्रदर्स ने दामोदर हरि और बार, जो चापेकर ब्रदर्स थे दामोदर हरि और बाल कृष्ण हरि, इनको मर्डर करने की क्या जरूरत पड़ गई डब्ल्यू सी रैंड का। देखिए, बॉम्बे में प्लेग आया हुआ था, ठीक है, बॉम्बे प्रेसिडेंसी में प्लेग आया हुआ था। अब इस प्लेग को दूर करने के लिए, इस प्लेग को दूर करने के लिए एक कमेटी बनाई गई थी, ठीक है। गवर्नमेंट ने एक स्पेशल प्लेग कमेटी बनाई थी, स्पेशल प्लेग कमेटी बनाई थी। इस स्पेशल प्लेग कमेटी का काम यह था कि इस प्लेग डिजीज को, ये जो डिजीज थी, ये जो बीमारी थी, प्लेग बीमारी जो थी, इसको फैलने से रोकना था। बॉम्बे में प्लेग आया हुआ था, प्लेग को रोकने के लिए एक स्पेशल प्लेग कमेटी बनाई गई थी। इस स्पेशल प्लेग कमेटी का काम बस इतना था कि ये कमेटी प्लेग को और बढ़ने से रोकेगी। जैसे इंडिया में अभी कोरोना वायरस आया हुआ था, तो कोरोना वायरस को रोकने के लिए अलग-अलग कमेटी बनाई गई थी, जिनका काम ये था कि कोरोना वायरस को कंट्रोल करें। ठीक उसी तरीके से जब बॉम्बे में प्लेग आया था तो उस प्लेग को रोकने के लिए एक स्पेशल प्लेग कमेटी बनाई गई थी। अब इस स्पेशल प्लेग कमेटी का काम क्या था? प्लेग को रोकना। अब इस स्पेशल प्लेग कमेटी का जो हेड था, जो इस प्लेग कमेटी का चेयरमैन कह लीजिए, जो इस प्लेग कमेटी का चेयरमैन था, इस चेयरमैन का नाम था W C Rand. W C Rand ये एक ऑफिसर था, ठीक है। ये एक कह सकते हो कि जो सिविल सर्विस ऑफिसर होते थे, इंडियन सिविल सर्विस ऑफिसर्स जो होते थे, ये वैसा ही एक ऑफिसर था, यानी कह लो कि एक आईएएस ऑफिसर था ये उस टाइम का। तो स्पेशल प्लेग कमेटी के जो चेयरमैन थे वो थे डब्ल्यू सी रैंड, और ये एक इंडियन सिविल सर्विसेज ऑफिसर थे।
अब हुआ क्या कि बहुत सारी फीमेल्स के साथ ये बदतमीजी करता था। अब ये बदतमीजी करता था या लोग करते थे, जो भी है, मतलब ब्रिटिश ऑफिसर्स क्या करते थे, इंडियन वुमेन्स के साथ प्लेग की बीमारी, मतलब प्लेग डिसीज के आ, नाम के पीछे कुछ इंडियंस लेडीज या इंडियन वुमेन्स के साथ बदतमीजी किया करते थे। अब उसके साथ साथ ये लोग गरीब लोगों को भी परेशान किया कर रहे थे। तो वुमेन्स और गरीब लोग, ये सारे लोग पहुंचे कि चापेकर ब्रदर्स के पास, ठीक है। चापेकर ब्रदर्स के पास वुमेन्स और जो गरीब लोग थे जिनको ये लोग परेशान कर रहे थे प्लेग के नाम पे, वो लोग पहुंचे चापेकर ब्रदर्स के पास और चापेकर ब्रदर्स से अपनी कंप्लेन की कि जो ब्रिटिश ऑफिसर्स हैं वो लोग हमारे साथ बदतमीजी कर रहे हैं, है ना, उनके साथ जो है गलत तरीके से ट्रीट किया जा रहा है उनको। तो चापेकर ब्रदर्स को फिर गुस्सा आता है और चापेकर ब्रदर्स जाते हैं और इस डब्ल्यू सी रैंड को मार देते हैं, सिंपल। अब हुआ क्या था कि ये दोनों भाई जो हैं, ये दोनों भाई जाते हैं डब्ल्यू सी रैंड को मारते हैं, डब्ल्यू सी रैंड को मारते ही हैं, ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ इसको प्रोटेक्शन भी मिली हुई थी, ठीक है। तो एक लेफ्टिनेंट की पोस्ट का ऑफिसर था जिसका नाम था एजर्ट्स। तो ये भाई दोनों, ये जो भाई रहते हैं चापेकर ब्रदर, ये डब्ल्यू सी रैंड को मारते हैं। उसके साथ साथ जो मिलिट्री स्कॉट रहती है उसकी, जो मिलिट्री ऑफिसर रहते हैं उसके सिक्योरिटी में लेफ्टिनेंट पोस्ट का एक ऑफिसर रहता है, उसको भी मारते हैं। और ये जो पूरा इंसिडेंट है ये कहाँ पे हुआ था, ये जो चापेकर ब्रदर केस था ये कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था पुणे में, ठीक है, महाराष्ट्र पुणे। तो पुणे में ये सारी चीज़ें हुई थी, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा आगे। तो लॉर्ड एल्गिन सेकंड के टाइम पे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हुई कि चापेकर ब्रदर्स ने डब्ल्यू सी रैंड का मर्डर किया, उसको मारा। पहला ब्रिटिश ऑफिसर्स जो मारा गया वो कौन था, डब्ल्यू सी रैंड था। किसके टाइम पे मारा, लॉर्ड एल्गिन सेकंड के टाइम पे मारा। किसने मारा, चापेकर ब्रदर्स ने मारा। चापेकर ब्रदर्स के नाम क्या थे, दामोदर हरि और बालकृष्ण हरि, ठीक है। इंडिया का सबसे पहला पॉलिटिकल मर्डर भी यही बोला गया। तो ये पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, इसको याद रखिएगा। इसके साथ साथ जो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज हुई थी लॉर्ड एल्गिन सेकंड के टाइम पे, वो ये थी कि स्वामी विवेकानंद, जिनका नाम आप सभी लोग सुने होंगे, स्वामी विवेकानंद के ऊपर एक दिन एक अलग से क्लास ली जाएगी आप लोगों की, स्पेशल क्लास स्वामी विवेकानंद के ऊपर। तो स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन स्टार्ट किया था। तो रामकृष्ण मिशन का इस्टेब्लिशमेंट भी जो है किसके टाइम पे हुआ था? लॉर्ड एल्गिन सेकंड के टाइम पे हुआ था। लॉर्ड एल्गिन सेकंड के बारे में इतना ही हम लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। एक सेकेंड, ओके, तो लॉर्ड एल्गिन के बारे में हम लोगों को बस इतना ही पढ़ना है। अगला जो वॉइसरॉय है जिसको हम लोगों को पढ़ना है वो है lord curzon, ठीक है। इंडिया का सबसे गिरा हुआ वॉइसरॉय lord curzon को बोला जाता है कि ये भाई साहब इंडिया के सबसे गिरे हुए वाइसरॉय हैं, सबसे बदनाम वाइसरॉय हैं। इनको इतना बुरा बता दिया गया कि इस वाइसरॉय lord curzon को हमारे गोपाल कृष्ण गोखले जी जो थे, गोपाल कृष्ण गोखले जी जो थे, ये lord curzon को किससे कंपेयर किए हैं? औरंगजेब से, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले का मानना था कि जितना बेकार आदमी औरंगजेब था उतना ही बेकार ये भी इंसान है, ठीक है। तो lord curzon जो है बहुत ही गिरा हुआ वॉइसरॉय इंडिया में माना गया है। 1899 से लेकर 1905 तक ये इतने टाइम पीरियड में इंडिया का वॉइसरॉय बन के बन, बन के रहा था, ठीक है। lord curzon एक सबसे ज़्यादा बेकार वॉइसरॉय था, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले इसको किससे कंपेयर किए थे? तो औरंगजेब से कंपेयर किए थे। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग ध्यान में रखिएगा। उसके बाद चलते हैं हम लोग देखते हैं कि इसके टाइम पे क्या-क्या काम हुआ था। सबसे पहले तो पुलिस कमीशन इसने अपॉइंट किया था, ठीक है, एंड्रयू फ्रेजर्स के under, Andrew Fraser, Andrew Fraser के अंडर में lord curzon ने पुलिस कमीशन का अपॉइंटमेंट किया था 1902 में। अब ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी कि पुलिस कमीशन का अपॉइंटमेंट हो रहा है? देखिए 1902 तक ना इंडिया में बहुत ज़्यादा रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ होना स्टार्ट हो गई थी। अभी पीछे ही हम लोग देखे थे कि चापेकर ब्रदर्स ने मारा था, डब्ल्यू सी रैंड का मर्डर किया था। तो इस टाइम तक जो है 1902 तक बहुत सारी रिवोल्यूशनरी एक्टिविटी इंडिया में स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। बहुत सारे ब्रिटिशर्स को मारा जा रहा था, है ना। लोगों के अंदर थोड़ा नेशनलिज्म वाली फीलिंग आने लगी थी, है ना, क्योंकि इंडियन नेशनल कांग्रेस भी बन चुकी थी, तो थोड़ा लोगों के अंदर नेशनलिज्म वाली फीलिंग आने लगी, ठीक है। रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ इंडिया में स्टार्ट हो चुकी थी, इसलिए इन्होंने पुलिस कमीशन का अपॉइंटमेंट किया था। किसके अंडर में किया था? एंड्रयू फ्रेजर्स के अंडर में किया था। पहली इंपॉर्टेंट चीज़। दूसरा इन्होंने क्या किया था? यूनिवर्सिटी कमीशन बनाया था, इसको याद रखिएगा। इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट पास हुआ था, ये भी याद करिए रखिएगा। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हुई थी इनके टाइम में वो थी पार्टीशन ऑफ बंगाल। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हिस्ट्री की, हिस्ट्री की, मॉडर्न हिस्ट्री की एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो कौन सी है? Partition of Bengal. Partition of Bengal किसके टाइम पे हुई थी? तो lord curzon के टाइम पे हुई थी।
ठीक है, पार्टीशन ऑफ बंगाल क्या था इसको अभी हम लोग समझेंगे, लेकिन एक जो इंपॉर्टेंट बात है वो आप ये लोग ध्यान में रखिएगा कि पार्टीशन ऑफ बंगाल किसके टाइम पे हुआ था, तो lord curzon के टाइम पे हुआ था। अब ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा, हुआ क्या था कि बंगाल जो है ना, बंगाल इंडिया का एक बहुत ही बड़ा प्रोविंस था। ठीक है, एक बहुत ही बड़ा प्रोविंस था बंगाल, और बंगाल में बहुत ही ज़्यादा इंटेलेक्चुअल लोग रहा करते थे। ठीक है, बंगाल एक बहुत बड़ा प्रोविंस था और बंगाल के अंदर बहुत ही ज़्यादा इंटेलेक्चुअल लोग रहा करते थे। ये चीज़ ब्रिटिशर्स के लिए बहुत दिक्कत कर रही थी। अब बंगाल में इतने ज़्यादा इंटेलेक्चुअल लोग थे और बंगाल में अगर आप देखेंगे हिस्ट्री में तो बंगाल में बहुत सारी रिवोल्यूशनरीज एक्टिविटी भी हो रही थी। तो कर्जन ये डिसाइड करता है कि क्यों ना बंगाल जो कि इतना बड़ा प्रोविंस है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअल लोग रह रहे हैं, यहाँ से बहुत ज़्यादा रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, ठीक है, और यहाँ पे पढ़े लिखे लोग ज़्यादा हैं, इन लोगों के अंदर नेशनलिज्म वाली फीलिंग जागे, इससे अच्छा है कि हम बंगाल को तोड़ देते हैं दो पार्ट में। ठीक है, तो कर्जन करता क्या है, कर्जन बंगाल को दो पार्ट में तोड़ देता है। अब समझिए इसको, होता क्या है कि 1905 में, 1905 में ये पूरा मान लीजिए इतना बंगाल था, ठीक है, ये इतना बंगाल था। अब कर्जन क्या करता है, बंगाल को ऐसे दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। कर्जन क्या करता है, बंगाल को दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। इधर वाला बंगाल कहलाता है ईस्ट बंगाल, ठीक है, इधर वाला बंगाल क्या कहला रहा है, ईस्ट बंगाल, और इधर वाला बंगाल कहला रहा है वेस्ट बंगाल। ठीक है, कर्जन क्या किया, कर्जन बंगाल को दो पार्ट में डिवाइड कर देता है, दो पार्ट में तोड़ देता है। इसी बंगाल को दो पार्ट में डिवाइड करने को बोला गया है पार्टीशन ऑफ बंगाल। बंगाल को दो हिस्सों में तोड़ देता है कर्जन, और बहुत ही चालाकी से ये तोड़ता है दो पार्ट में। किस तरीके से तोड़ा, देखिए, एक बना दिया ईस्ट बंगाल, दूसरा बना दिया वेस्ट बंगाल। ईस्ट बंगाल के साइड में मुस्लिम्स ज्यादा रहते थे, ठीक है, ईस्ट बंगाल के साइड में मुस्लिम्स ज्यादा रहते थे और वेस्ट बंगाल के साइड में हिंदू ज्यादा रहते थे। यानी बंगाल का जो ये रेड वाला पोर्शन आप लोग देख रहे हैं, इस रेड वाले पोर्शन में हिंदू ज़्यादा थे, यानी वेस्ट बंगाल में हिंदू ज़्यादा थे और ईस्ट बंगाल जो ग्रीन वाला पोर्शन आप देख रहे हैं यहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा थे। तो इसने पहले बंगाल को दो पार्ट में तोड़ा।
फिर मुस्लिम्स को हिंदू के अगेंस्ट खड़ा किया कि हम चाहते हैं कि आप मुस्लिम्स का जो है डेवलपमेंट हो, आप लोगों को और ज़्यादा सुविधाएं दी जाएं, अगर आप हिंदुओं के साथ रहते तो आपका डेवलपमेंट नहीं हो पाता, ये वो ऐसा वैसा, मतलब मुस्लिम्स को अगेंस्ट किया। फिर वो वेस्ट बंगाल में जाके हिंदुओं को यही चीज़ बोलता है कि हम चाहते हैं कि आपका डेवलपमेंट हो। बेसिकली मतलब ये हिंदू मुस्लिम यूनिटी को तोड़ देता है। तो 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल करके CURZON दो चीज़ें करता है। पहला तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी को तोड़ता है, ठीक है। दूसरा बंगाल्स में, बंगाल में जो इतना ज़्यादा नेशनलिज्म वाली फीलिंग जाग रही थी, जो इतने ज़्यादा इंटेलेक्चुअल लोग हो रहे थे, उनको भी दो पार्ट में डिवाइड कर देता है, ठीक है। इसी चीज़ को बोला गया है partition of Bengal. Partition of Bengal किसके टाइम पे हुई थी? तो यही CURZON के टाइम पे हुई थी। पार्टीशन ऑफ बंगाल किसके टाइम पे हो रही है? तो lord curzon के टाइम पे हो रही है। अब जाहिर सी बात है, अगर ये पार्टीशन करेगा बंगाल का तो लोग गुस्सा होंगे। लोग गुस्सा भी हुए, लोगों ने बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट भी किया था कि बंगाल का पार्टीशन ना हो, लेकिन फिर भी ये बदतमीज आदमी किसी की सुना नहीं और बंगाल का पार्टीशन कर दिया। अब जब ये बंगाल का पार्टीशन करता है तो ऑफिशियल जो ये स्टेटमेंट देता है, मतलब ऑफिशियली इससे पूछा जाता है कि भैया तुमने बंगाल का पार्टीशन क्यों किया, तो ये बोलता है कि बंगाल एक बहुत बड़ा प्रोविंस था जिसका डेवलपमेंट नहीं हो सकता था, जिसका एडमिनिस्ट्रेशन पॉसिबल नहीं था। अगर कोई एक बहुत बड़ा प्रोविंस है या कोई एक बहुत बड़ा स्टेट है तो उसके डेवलपमेंट के लिए, उसके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, एक बेटर डेवलपमेंट के लिए उसको हमको दो पार्ट में तोड़ना पड़ा। अब दो पार्ट में टूट गया तो उसका एडमिनिस्ट्रेशन करना, उसको कंट्रोल करना, वहाँ पे डेवलपमेंट प्लान इंप्लीमेंट करना ज़्यादा आसान हो जाता है। तो ऑफिशियली इस पार्टीशन ऑफ बंगाल के लिए इसने क्या रीज़न दिया था कि यहाँ पे डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा अच्छे से हो जाए और एडमिनिस्ट्रेशन थोड़ा ईजिली हो जाए, इस वजह से इसने पार्टीशन ऑफ बंगाल किया था। लेकिन इसका जो मेन रीज़न था वो क्या था? हिंदू मुस्लिम्स को डिवाइड करना। हिंदू मुस्लिम्स को क्या करना? डिवाइड करना। तो पार्टीशन ऑफ बंगाल करके CURZON जो है हिंदू और मुस्लिम्स की यूनिटी को तोड़ देता है और बंगाल में जो इंटेलेक्चुअल एक ग्रुप पैदा हो रहा था उसको भी रोक दिया, ठीक था। तो ये रीज़न था CURZON का पार्टीशन ऑफ बंगाल करने के पीछे। इसके साथ साथ इसने जो है कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें भी की थी, ठीक है, जैसे एग्रीकल्चर, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है ना, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर बनाया था और एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट इसने बनाया था। और ये कहाँ पे बनाया था? तो बिहार में बनाया था, ठीक है। 1905 में इसने बिहार में एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट भी बनाया और डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर भी इसने बनाया था 1901 में। 1901 में डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर बनाया और एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट बिहार में ये बनाता है 1905 में, ठीक है। ये एक सेकंड, ये पार्टीशन ऑफ बंगाल यहाँ पे भी आ गया है, एक सेकंड।
दो दो बार पार्टीशन ऑफ बंगाल, ठीक है, ये कुछ कुछ चीज़ें थी। उसके बाद 1904 में ये एक और बहुत अच्छी चीज़ करता है, ये कहता है कि इंडिया के अंदर जितने भी पुराने पुराने मॉन्यूमेंट्स हैं, जो भी पुरानी पुरानी हेरिटेज साइट्स हैं, इनको प्रिजर्व किया जाए। तो जितने भी एंशियंट मॉन्यूमेंट्स थे, इन सबको बचा के रखने के लिए, इन सबको प्रिजर्व करने के लिए एक एक्ट बनाया गया था 1905 में। ये एक्ट किसके टाइम पे बना था? तो lord curzon के टाइम पे बना था। उसके बाद एक सेकेंड, ये वाला, हाँ, उसके बाद अगला पॉइंट जो है वो ये वाला है कि इंडिया के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस जो थे वो भी इसी के टाइम पे बने थे। इंडिया के जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस हैं वो भी किसके टाइम पे बने थे? तो वो भी बने थे lord curzon के टाइम पे, ठीक है। lord curzon के टाइम पे ही इंडिया में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस का गठन हुआ था, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस बने थे। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस क्या होते हैं तो एक बार इसको समझ लीजिए। ये मान लीजिए इंडिया हो गया, ठीक है, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट। तो नॉर्थ वेस्ट इधर का जो एरिया है, इंडिया का जो ये वाला एरिया है, यहाँ पे इस एरिया को बोला जाता है नॉर्थ वेस्ट। और यहाँ पे बहुत सारे प्रोविंस बने थे, उन्हीं सारे प्रोविंस का नाम रखा गया था north west frontier province. I hope आपको ये वाला पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा। और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हुई थी lord curzon के टाइम पे, वो है ये सबसे लास्ट वाला पॉइंट। सबसे लास्ट वाला पॉइंट क्या है, आइए इसको समझते हैं। जिस टाइम lord curzon इंडिया में वॉइसरॉय बन के बैठा था, उस टाइम इंडिया में एनी बेसेंट आ चुकी थी, ठीक है। एनी बेसेंट lord curzon के कंटेम्प्ररी थी, यानी जिस टाइम lord curzon इंडिया में वॉइसरॉय बन के बैठा था उस टाइम इंडिया में एनी बेसेंट भी थी। तो एनी बेसेंट ने इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर बनारस वाले रीजन में, बनारस वाले रीजन में, इंडिया के बनारस वाले रीजन में एक स्कूल खोला गर्ल्स के लिए। उस स्कूल का नाम है हिंदू गर्ल्स स्कूल, कन्या विद्यालय, ठीक है। 1904 में, 1904 में बनारस के अंदर हिंदू गर्ल्स स्कूल या कन्या विद्यालय जो है वो एनी बेसेंट बनाई थी। आगे चल के यहीं पे आपको बीएचयू भी बनता हुआ दिखेगा, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो lord curzon के टाइम पे हुए थे। I hope आप लोगों को यहाँ तक के जितने भी पॉइंट्स थे वो क्लियर होंगे। अब बात करते हैं आगे के कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के। जैसे इसने दो तीन और काम किए थे जो कि थोड़े अच्छे थे। जैसे पहला काम इसने किया था कि डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स बनाया था।
ठीक है, कॉमर्स और ट्रेड से रिलेटेड जितने भी काम को देखने के लिए इसने एक डिपार्टमेंट बनाया था जिसका नाम था डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स। ठीक है, कॉमर्स डिपार्टमेंट भी किसने बनाया था? कॉमर्स डिपार्टमेंट बनाने का श्रेय भी जाता है lord curzon को। lord curzon ने ही डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स बनाया था। उसके साथ साथ इंडिया में जो रेलवेज थी, रेलवेज का एक्सपेंशन भी इसने काफ़ी किया था। रेलवेज का एक्सपेंशन भी इसने काफ़ी अच्छे से किया था। इंडिया में रेलवेज की ग्रोथ जो है lord curzon के टाइम पे हुई थी। इसके साथ साथ इसने एक और एक्ट बनाया, इसके टाइम पे एक और कानून आया जिसका नाम है पंजाब, एक सेकेंड, पंजाब लैंड एलियनेशन एक्ट। इसका मतलब क्या था? ये कानून ये कहता था कि कोई भी आदमी, ठीक है, कोई भी आदमी पंजाब में 50 साल तक ना तो कोई ज़मीन खरीद सकता है ना बेच सकता है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। पंजाब लैंड एलियनेशन एक्ट जो है ये भी lord curzon के टाइम पे आया था और इस एक्ट में ये था कि कोई भी पंजाब में न तो 50 साल तक ज़मीन खरीद सकता है न तो बेच सकता है। ठीक है, ये थे lord curzon के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इसके आगे के वॉइसरॉयज को हम लोग अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।